Hello friends, welcome back to style with us. आज मैं आपको बताऊंगी ट्राउज़र का एक और बहुत ही ब्यूटीफुल सा और लेटेस्ट डिज़ाइन जिसे आप बहुत ही इजीली बना सकते हो। तो इस तरह से मैंने अपने सिंपल ट्राउज़र को कट कर लिया है। अगर अभी तक आपने हमारे सिंपल ट्राउज़र की कटिंग और stitching वीडियो नहीं देखी है तो ऊपर जो आई बटन दिया है उसमें जाके क्लिक कर ले। मेरे ट्राउज़र की फुल लेंथ है 38 इंच, तो इसमें मैंने नीचे की साइड से हाफ इंच बढ़ा के लिया है जो कि हमारा सिलाई में चल जाएगा। तो चलिए सबसे पहले हम पेस्टिंग बुकरम में अपने डिज़ाइन की cutting कर लेते हैं। तो डिज़ाइन बनाने के लिए मैंने इस तरह की पेस्टिंग बुकरम लिया है जिसकी लंबाई है 8 इंच और चौड़ाई मैंने ट्राउज़र के अकॉर्डिंग ली है इस तरह से। और इस तरह से फोल्ड करते हुए ट्राउज़र का भी मैंने सेंटर पॉइंट निकाल लिया है और सेम इसी तरह से सेंटर लाइन को मिलाते हुए हमने बुकरम का भी इस तरह से सेंटर ले लिया है। डिज़ाइन हम ट्राउज़र की फ्रंट साइड बनाएंगे। तो अब हम इस तरह से बुकरम को फोल्ड करते हुए बुकरम की फोल्डिंग साइड अपने पैटर्न की cutting कर लेंगे। अब हम बुकरम को फोल्ड करते हुए इस तरह से इसकी फोल्डिंग साइड पैटर्न कट कर लेंगे। तो डिज़ाइन की लंबाई मैं लूँगी 5 इंच और इस तरह से 1.5 इंच का गैप देते हुए और 1.5 इंच की चौड़ाई लेते हुए इस तरह से इसमें पैटर्न ड्रॉ कर लूँगी। अब हम 2 इंच का गैप देंगे और इस तरह से चौड़ाई में लूँगी 3 इंच और सेम इसी तरह से इसमें भी राउंड शेप ड्रॉ कर लूँगी। इस तरह से। अब हम बाहर की साइड से थोड़ा सा मार्जिन लेते हुए इस पैटर्न की cutting कर लेंगे।
कुछ इस तरह से। अब हम इस डिज़ाइन को कपड़े की उल्टी साइड पेस्ट कर लेंगे। तो इस तरह से मैंने अपने पैटर्न को कपड़े की उल्टी साइड पेस्ट कर लिया है और बाहर की साइड से इस तरह से हाफ इंच का कपड़ा छोड़ते हुए इस कपड़े की कटिंग कर ली है। अब हम कर्व वाली साइड इस तरह से कट लगाकर इस पूरे कपड़े को इस तरह से फोल्ड करते हुए इस पूरे पैटर्न में स्टिच कर लेंगे। तो इस तरह से कपड़े को फोल्ड करते हुए इस पूरे पैटर्न में मैंने सिलाई लगा ली है और इस तरह से इसका सेंटर पॉइंट निकाल लिया है। अब हम इस पैटर्न को ट्राउज़र की फ्रंट साइड ज्वाइंट करेंगे। तो ये मेरे ट्राउज़र की फ्रंट वाली साइड है जो कि सामने की साइड आएगी और इस तरह से फोल्ड करते हुए इसका भी हमने सेंटर पॉइंट निकाल लिया है। दोनों सेंटर को इस तरह से मिलाते हुए हम बुकरम की बगल बगल इसी तरह से सिलाई लगा लेंगे। तो चलिए अब इसमें सिलाई लगा लेते हैं। तो इस तरह से पूरे पैटर्न में मैंने पिन लगाकर सिक्योर कर लिया है ताकि जब हम इसमें सिलाई लगाएं तो ये हिले ना। आप चाहो तो पहले इस तरह से सेंटर में कच्ची सिलाई भी इसमें लगा सकते हो। अब हम इस तरह से पूरे बुकरम के बगल बगल इसमें सिलाई लगा लेंगे।
तो इस तरह से पैटर्न को मैंने ट्राउज़र में स्टिच कर लिया है। अब हम अंदर की साइड से हाफ इंच का कपड़ा छोड़ते हुए इसकी कटिंग कर लेंगे। और सिलाई से दूर इसमें कट लगा देंगे ताकि आसानी से फोल्ड हो जाए। इस तरह से। अब हम इस पैटर्न को फोल्ड करते हुए इस पूरे पैटर्न में अच्छे से आयरन कर लेंगे। इस तरह से। तो चलिए अब इसमें अच्छे से आयरन कर लेते हैं। तो इस तरह से पैटर्न में आयरन करने के बाद हमारा ये डिज़ाइन कंप्लीट हो गया है। अब हम इस पैटर्न में इस तरह की लेस लगाकर इसे पूरा कंप्लीट कर लेंगे। अब हम इस लेस को इस तरह से नीचे की साइड रखते हुए इस पूरे पैटर्न की ऊपर साइड इस तरह से स्टिच लगाकर इस लेस को भी अटैच कर लेंगे। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब।